भिलाई इसपात सयंत्र की मानिता प्राप्त यूनियन भिलाई इसपात मजदूर संग का सेक्टर फाइव स्थित कारयले दुरगटनाओं का केंदर बिंदू बन रहा है। यहां आये दिन हो रही बैठकों शामिल होने बीमस के सदस्यों के वाहन मुख्यमार्ग में ही पार्क होते हैं जिस याता यात बाधित होने के साथ दुरगटना होने का अंदेशा बना रहता है। बैठकों का दोर विशेश कर शाम को जारी रहता है। यहां बैठक में शामिल होने आये बीमस के पदाधिकारियों और सदस्यों के दो पहिया चोपहिया वाहन सडक में ही पार्क होते हैं जिससे मुख्यमार्ग वाहन स्टेंड में तब्दिल नजर आता है। इससे सडक से आवाजाही करते लोगों को बेहत परिशान होना पड़ता है। साथ ही दुरगटनाओं का अंदेशा भी बने रहता है। सडक से आवाजाही करते लोगों की थोड़ी सी भी लापरवाही बड़ी दुरगटना का कारण बन सकती है। अब भिलाई इस पात मस्दूर संग के क कारिकारी अध्यक्ष चन्ना केशलू बीमस के ठेका प्रकोष्ट के ब्यस्पी के संयोजग बनाए गए हैं जिससे अब ठेका श्रमिकों की भी यहां निरंतर आवाजाही शाम के वक्त बने रहेगी इससे बीमस के कार्याले के समक्ष वाहनों का मिला लगने और हैं क्यों कि पहले हम लोगा जो यूनियन था मानेता प्राप्त नहीं था इसलिए संख्या कम थी आज क्या हज्यारों की भीड होती हमारे बैठकों में जैसे आज का ही दिन एक ऐसा था कि हमारे यहां करीब 500 लोग अभी बैठक में आये और रोड में कहीं पार्किंग की सब्सक्राइब रहे हैं रोड पे हमारी बैठके हो रही हैं लेकि प्रबंधन ने हमारे बातूं पे ध्यान नहीं दे रहा है अगर प्रमंधन का रवइया यही रहा तो आने वाले दिनों में यहां पे कोई दुरगणना घड़ जाएगा तो इसका प्रबंधन जिम्मेदार और अन्यमाद्धम यहां भी संचार का साधन हो वहां पर भी इस बारे में आप लोग बात रखिए क्योंकि अभी यूनियन का जो दिनों दिन संख्या बढ़ती रहेगी और आने वाले समय में यह के हमारे लिए एक गौरब की बात है कि ठेका मजदूर का भी संयोजक हमारे का प्रबंधन चन्ना केश्वली जी को बनाया गया है तो आज तो रिगुलर करमिशारियों की भीड़ होती थी आने वाले दिनों में यहां तो ठेका के लोग भी आएंगे ताने वाले दिनों में तो हमारे कारयले में कहीं बैठने की जगा नहीं है लेकिन प्रबंधन ने जी प्रवंधन को इस ओर ध्यान दिये जाने की जरूरत है साथ ही बीएमस को ऐसे इस्थान पर कार्याले आवंटित किया जाना चाहिए जहां उप्यूक्त वहन पार्किंग के अलावा पर्याप्त इस्थल बैठने की व्योस्ता सुनिस्चित रह सके ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दूबे